हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपके अपने YouTube channel Sanjay technical at the rate twenty one में। आज की इस वीडियो में हम फिटर ट्रेड के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का रिवीजन करने वाले हैं। तो जो आपका डीआरडीओ का एग्ज़ाम होने वाला है कल, उसके लिए फाइनल वीडियो है। इसके बाद से जो है आप लोगों के लिए वीडियो डीआरडीओ से संबंधित नहीं आएगी। और आज की इस वीडियो के लास्ट में मैं आप लोगों से कुछ अपना एक्सपीरियंस साझा करूंगा कि किस प्रकार से आपको एग्जाम में क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना है। तो वीडियो आपकी काफ़ी इंपॉर्टेंट है आज की आप लोगों के लिए, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला प्रश्न है, रफनेस ग्रेड नंबर एन टेन का संबंध किस ऑपरेशन से है? तो याद रखिएगा, रफनेस ग्रेड नंबर की बात करें तो ये आपके एन वन से लेके एन ट्वेल्व तक होते हैं। एन वन से लेके एन ट्वेल्व तक के रफनेस ग्रेड नंबर होते हैं। एन ट्वेल्व की वैल्यू होती है फिफ्टी माइक्रोन मीटर, ठीक है। इसी प्रकार से एन इलेवन की होती है ट्वेंटी फाइव, एन इलेवन की होती है ट्वेंटी फाइव। और एन टेन की बात करें, एन टेन की, तो ये आपकी टेन पॉइंट फाइव होती है, ठीक है। तो ये इस सॉरी ट्वेल्व पॉइंट फाइव होती है, ट्वेल्व पॉइंट फाइव होती है। तो इस प्रकार से आपके ये जो नंबर होते हैं इनकी वैल्यू पूछा जाता है एग्जाम में, तो आप याद रखिएगा। और रफनेस ग्रेड होते हैं आपके एन वन से लेकर एन ट्वेल्व तक। और जो एन टेन का जो संबंध है वो आपके लैपिंग ऑपरेशन से है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस प्रकार के एग्जाम में क्वेश्चन पूछ सकता है, तो आपको याद रखना है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपका, लोहे के शोधन की कितनी विधियाँ हैं? तो जैसे कि हम लोहा जो भी आयरन और हम प्राप्त करते हैं तो वो अशुद्ध लोहा होता है, तो उसको प्यूरीफाई करने के लिए हम जो अलग अलग प्रकार की मेथड का यूज़ करते हैं। तो ये आपकी तीन प्रकार की मेथड होती है जिनसे हम आयरन और को जो है प्यूरीफाई करते हैं, उसको हम शुद्ध करते हैं और जो है शुद्ध लोहा जो है हम प्राप्त करते हैं। जैसे कि पहले है आपकी स्मेल्टिंग प्रोसेस, ठीक है, स्मेल्टिंग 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 प्रोसेस, ठीक है। उसके बाद है दूसरा ग्रेविटी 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 मेथड, ठीक है। और उसके बाद जो होता है आपका वो मैग्नेटिक मेथड होता है, ठीक है। तो ये आपकी मुख्यतः तीन विधियाँ होती हैं जिसके माध्यम से हम लोहे का शुद्धिकरण करते हैं। तो ये आपको याद रखना है कि लोहे के शोधन की जो विधियाँ हैं वो तीन है, स्मेल्टिंग प्रोसेस, ग्रेविटी प्रोसेस और मैग्नेटिक प्रोसेस। इसके द्वारा हम लोहे का प्यूरिफिकेशन करते हैं, ठीक है। चलिए अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपका, मैग्नेटाइट किसका अयस्क है? तो याद रखिएगा मैग्नेटाइट जो है आपका आयरन का अयस्क है। इसके अलावा जो है पाइराइट, लिमोनाइट, ये सभी भी आपके क्या है, आयरन के अयस्क है, यानी कि लोहे के अयस्क है, ठीक है। धातुओं के अयस्क से संबंधित क्वेश्चन एग्जाम पूछे जाते हैं, तो कुछ धातुओं के अयस्क मैं आप लोगों के साथ शेयर कर देता हूँ और बाकी जितनी भी धातुएं हैं उन सभी का अयस्क आपको याद करके जाना है। जैसे कि एल्यूमिनियम की बात करें तो इसका अयस्क होता है बॉक्साइट, लेड की बात करें तो इसका होता है टिन स्टोन, ठीक है।
सॉरी लेड जो होता है आपका गैलेना नामक अयस्क से प्राप्त किया जाता है। टिन की बात करें तो टिन स्टोन से प्राप्त होता है, ठीक है। और कापर की बात करें तो ये कापर पायराइट से नाम नामक अयस्क से प्राप्त होता है। तो अलग अलग मेटल के अलग अलग अयस्क होते हैं, ठीक है। तो इन जिनसे हमें क्या होता है, अलग अलग प्रकार के मेटल प्राप्त होते हैं, तो ये आपको याद रखना है। चलिए अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपका फोर नंबर का, रिविट के हेड रिविट के फैक्ट्री हेड को सहारा देने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? तो याद रखिएगा ये क्वेश्चन काफ़ी बार पूछा गया है एग्जाम में, तो याद रखेंगे कि रिविट का जो फैक्ट्री हेड होता है, या आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि रिविट के हेड को सहारा देने के लिए किसका प्रयोग करते हैं। तो याद रखिएगा हम रिविटिंग के, के समय रिविट के फैक्ट्री हेड या रिविट के हेड को सहारा देने के लिए डॉली का प्रयोग करते हैं, ठीक है। रिविटिंग की बात करें तो ये एक प्रकार का सेमी परमानेंट ज्वाइंट है, ठीक है। ये भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। और रिविट का जो स्पेसिफिकेशन दिया जाता है उसके हेड का साइज, हेड का आकार और जो उसके डायमीटर के द्वारा रेडी रिविट को जो है उसका जो है स्पेसिफिकेशन दिया जाता है। तो ये भी क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है कि रिविट का वर्गीकरण किस प्रकार से किया जाता है, तो उसके हेड के आकार और डायमीटर के साइज के हिसाब से रिविट का जो है वर्गीकरण किया जाता है। रिविट से संबंधित और भी कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जैसे कि आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है कि किस रिविट हेड का प्रयोग अधिकतर किया जाता है, तो याद रखिएगा स्नैप हेड रिविट का प्रयोग अधिकतर हम करते हैं। इसके साथ ही हल्के कार्यों के लिए कॉनिकल हेड रिविट का प्रयोग करते हैं और हेवी कार्य के लिए यानी कि स्ट्रक्चरल वर्क के लिए हम स्नैप हेड रिविट का प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो sorry pan pan head rivet का प्रयोग करते हैं। तो इस प्रकार के क्वेश्चन आपसे एग्जाम पूछ सकता है, तो आपको याद रखना है। अब चलिए अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपका फाइव नंबर का, शोल्डर किसका गलांक है? तो याद रखिएगा जो शोल्डर होता है यह एक प्रकार का सेमी परमानेंट जॉइंट है और यह जो है इसमें लेड और टिन का यह गलांक होता है। तो ये भी क्वेश्चन एग्जाम पूछा जाता है बार बार, तो इसको याद रखेंगे। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है सिक्स नंबर का, कॉपर की सोल्डरिंग के लिए फ्लक्स के रूप में किसका प्रयोग करते हैं? तो याद रखिएगा कॉपर की सोल्डरिंग करने के लिए हम फ्लक्स के रूप में जिंक क्लोराइड का प्रयोग करते हैं। इसके साथ ही जो आपकी इलेक्ट्रिक इक्विपमेंट होते हैं उनकी सोल्डरिंग के लिए हम रेजिन का प्रयोग करते हैं। तो ये भी क्वेश्चन आपसे एग्जाम पूछता है कि इलेक्ट्रिक इक्विपमेंट्स के लिए इक्विपमेंट्स की सोल्डरिंग करने के लिए फ्लक्स के रूप में किसका प्रयोग करते हैं, तो वहाँ पे आपका राइट आंसर होगा रेजिन, ठीक है, ये आपको याद रखना है। चलिए अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपका सेवन नंबर का, सेवन नंबर क्वेश्चन आपका, कैलिपर कितने प्रकार के होते हैं? तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कैलिपर जो है आपके मुख्यतः तीन प्रकार के होते हैं, इनसाइड कैलिपर, ठीक है, आउटसाइड कैलिपर और आपका जेनी कैलिपर। ये आपके मुख्यतः तीन प्रकार के कैलिपर होते हैं, ठीक है। आउटसाइड कैलिपर की बात करें तो आपके बाहरी व्यास को मापने के लिए, सॉरी इनसाइड कैलिपर की बात करें तो आपके अंदरूनी व्यास मापने के लिए, आउटसाइड बाहरी व्यास मापने के लिए, और जेनी कैलिपर का प्रयोग जो है गोले आपका सेंटर या पैरेलल रेखाएं खींचने के लिए हम जेनी कैलिपर का प्रयोग करते हैं। जो सबसे अधिक क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो जेनी कैलिपर से पूछे जाते हैं कि जेनी कैलिपर के अन्य नाम क्या है, तो याद रखिएगा इसे हम Audley caliper, point to leg caliper या हम इसे हर्माफ्रोडाइट कैलिपर भी कहते हैं, ठीक है। और कैलिपर की बात करें तो ये आपके जॉइंट के हिसाब से अलग अलग प्रकार के मिलते हैं, जैसे फर्म जॉइंट कैलिपर और स्प्रिंग जॉइंट कैलिपर, ठीक है। और अधिक शुद्धता की बात करें तो जो आपकी स्प्रिंग जॉइंट कैलिपर होते हैं वो काफ़ी एक्यूरेसी में होती है in compare to firm joint, ठीक है। और यह जो है इनडायरेक्ट मेजरिंग टूल होते हैं, ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। इसके साथ ही याद रखिएगा जो कैलिपर होते हैं आपके माइल्ड स्टील के बनाए जाते हैं और उनके जो पॉइंट होते हैं उन्हें उनकी किस्ट हार्डनिंग की जाती है। तो इतने सारे पॉइंट्स आपको कैलिपर से संबंधित याद रखना है, ताकि अगर एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन पूछे कैलिपर से संबंधित तो उसका राइट आंसर आप करके आइएगा। चलिए अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका एट नंबर का क्वेश्चन आपका, जिग का कौन सा पार्ट ड्रिल के लिए सही लोकेशन प्रदान करता है? तो याद रखिएगा जिग का जो गाइड बुश होता है वह ड्रिल के लिए सही लोकेशन प्रदान करने का कार्य करता है। तो यही काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसको याद रखेंगे। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपका नाइन नंबर का, सॉकेट में किस प्रकार के थ्रेड बनी होती है? तो याद रखिएगा सॉकेट में जो आपकी इंटरनल थ्रेड दी जाती है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपका टेन नंबर का, चेन पाइप रिंच का प्रयोग कितनी मिलीमीटर व्यास तक के पाइप को पकड़ने के लिए किया जाता है? तो याद रखिएगा चेन पाइप रिंच के द्वारा हम सिक्सटी थ्री से लेकर के टू हंड्रेड मिलीमीटर तक के डायमीटर के पाइप को पकड़ सकते हैं। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखेंगे। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपका इलेवन नंबर का, लुब्रिकेंट कितने प्रकार के होते हैं? तो याद रखिएगा जो लुब्रिकेंट होते हैं ये आपके मुख्यतः तीन प्रकार के होते हैं, सॉलिड, सेमी सॉलिड और लिक्विड। ये तीन प्रकार के लुब्रिकेंट होते हैं, तो ये आपको याद रखना है। लुब्रिकेंट की बात करें तो ये एक प्रकार का पदार्थ होता है दो दो मैचिंग पार्ट्स के बीच में उसके फ्रिक्शन और टेम्परेचर को नियंत्रित करता है, ठीक है। सॉलिड लुब्रिकेंट का जो उदाहरण है वो आपका ग्रेफाइट है। लिक्विड लुब्रिकेंट का उदाहरण जो है आपका सोल्यूबल ऑयल हो गया। और सेमी लिक्विड की बात करें लुब्रिकेंट तो ये आपका ग्रीस जो है उसका सबसे अच्छा उदाहरण है। अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, स्लाइडिंग करने वाली फ्लैट सरफेस पर किस ग्रीस का प्रयोग करते हैं? तो जैसे कि ग्रीस जो है आपका सेमी लिक्विड लुब्रिकेंट का उदाहरण है। ग्रीस भी आपके अलग अलग प्रकार के होते हैं, जैसे कि एल्युमिनियम बेस्ड ग्रीस, ठीक है। तो इसका प्रयोग करते हैं स्लाइड करने वाली फ्लैट सरफेस पर जो है हम एल्युमिनियम बेस्ड ग्रीस का प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपका थर्टीन नंबर का, सीट के टुकड़ों को आपस में जोड़ने का, जोड़ने को क्या कहते हैं? तो याद रखिएगा सीट मेटल में जो दो सीट को अगर आप टुकड़े को आपस में जोड़ते हैं तो उन्हें हम सीम या ज्वाइंट कहते हैं। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एग्जाम में आपसे कहाँ कंफ्यूज करते हैं, यहाँ पे ज्वाइंट ना देकर के जब सीम दे देता है, ठीक है, तो कहेगा, पूछ सकता है एग्जाम में आपके कि सीट के दो टुकड़ों को आपस में जोड़ने को क्या कहते हैं, तो वहाँ पे सीम ऑप्शन दे देता है। ज्वाइंट अगर देते हो तो आप तो उसको आसानी से पकड़ सकते हैं, लेकिन सीम देता है ऑप्शन में। तो याद रखिएगा सीट के दो टुकड़ों को आपस में जोड़ने को ही हम ज्वाइंट या सिम कहते हैं। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपका फोर्टीन नंबर का, सीट की मोटाई को चेक करने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? तो सीट की मोटाई को चेक करने के लिए हम वायर गेज का प्रयोग करते हैं। तो इसमें फोर्टीन का वायर गेज आपका राइट आंसर है।
आज की इस वीडियो में हम किसी भी क्वेश्चन का एक्स्ट्रा कोई भी पॉइंट नहीं डिस्कस कर रहे हैं, क्योंकि अब एग्जाम ज़्यादा जो है आपके पास टाइम नहीं है और आज यह लास्ट वीडियो है, तो मैं ये नहीं सही सही समझता कि आप लोगों का टाइम की किलिंग हो। कम से कम समय में जो है आपको मैक्सिमम से मैक्सिमम क्वेश्चन कराए जाएँ। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपका फिफ्टीन नंबर का, वाइट मेटल या बैबिट मेटल को पिघलाने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? तो याद रखिएगा वाइट मेटल या बैबिट मेटल को पिघलाने के लिए हम ब्लू लैंप का प्रयोग करते हैं। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस प्रकार के क्वेश्चन भी आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपका सिक्सटीन नंबर का, टोंग्स किस धातु के बनाए जाते हैं? तो याद रखिएगा टोंग्स जो होते हैं आपके माइल्ड स्टील के बनाए जाते हैं। तो ये भी क्वेश्चन आपसे एग्जाम पूछा जाता है, अधिकतर टोंग्स किस धातु के बनाए जाते हैं, तो याद रखिएगा या माइल्ड स्टील से बनाए जाते हैं। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपका, लो कार्बन स्टील का फोर्जिंग तापमान कितना होता है? तो याद रखिएगा लो कार्बन स्टील का जो फोर्जिंग तापमान होता है यह 800 से लेकर के थर्टीन हंड्रेड डिग्री सेल्सियस होता है। ठीक है, इसके साथ ही हाई कार्बन स्टील की बात करें तो 900 डिग्री सेल्सियस से लेकर के, ठीक है, ग्यारह सौ पचास डिग्री सेल्सियस के बराबर होता है। ठीक है, और high carbon high sorry high speed steel की बात करें तो यह आपकी जो होती है 950 से लेकर के 1100 डिग्री सेल्सियस तक के बीच में होती है। तो इस प्रकार से क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है, ये लो कार्बन स्टील का हो गया, ये हाई कार्बन स्टील का हो गया, ठीक है, ये हाई स्पीड स्टील का हो गया, एच एस का हो गया। तो इस प्रकार से अलग अलग धातुओं के आपके फोर्जिंग तापमान नहीं पूछ सकता है, तो आपको याद रखना है। अब आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपका एटीन नंबर का, स्वेजिस किस धातु के बनाए जाते हैं? तो याद रखिएगा जो स्वेजिस होते हैं ये आपके हाई कार्बन स्टील के बनाए जाते हैं। तो आप कंफ्यूज होते हैं टंग्स और स्वेजिस में, तो कंफ्यूज आपको नहीं होना है। टंग्स आपके माइल्ड स्टील, जबकि स्वेजिस जो होते हैं आपके हाई कार्बन स्टील के बनाए जाते हैं। ठीक है, स्वेजिस क्या होते हैं? तो ये इस प्रकार के इसमें दो सेट होता है, एक बॉटम होता है में होता है, ठीक है, ये हाफ राउंड में बने रहते हैं, ठीक है, इस प्रकार से, और इसमें एक ऐसे ऊपर से रहता है, ठीक है, और एक टॉप का होता है। एक इसमें दो स्वेजिस होते हैं, स्वेजिस में दो, इनका दो सेट होता है, एक टॉप स्वेजिस एक बॉटम स्वेजिस, ठीक है, और ये आपके हाई कार्बन स्टील से बनाए जाते हैं। चलिए अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपका नाइनटीन नंबर का, जाब पर जलते हुए कोयलों को डालने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? तो इस प्रकार के क्वेश्चन आपसे जिस स्मृति सबसे जो भी क्वेश्चन है इस प्रकार के क्वेश्चन आपसे एग्जाम पूछे जाते हैं। तो याद रखिएगा जाब पर जलते हुए कोयलों को डालने के लिए हम रेक का प्रयोग करते हैं। तो इसमें नाइनटीन का रेक आपका राइट आंसर है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपका, फोर्जिंग शॉप में जाब की माप को चेक करने के लिए किस रूल का प्रयोग करते हैं? तो थोड़ा सा इस क्वेश्चन को ध्यान से देखिएगा, क्योंकि आप एग्जाम में क्या करके आते हैं, इस प्रकार के क्वेश्चन देखते हैं तब सीधा सीधा इस श्रिंक रूल को राइट करके आंसर आ जाते हैं। तो कभी कभी कब आपको जो है क्वेश्चन गलत हो सकता है, इसलिए क्वेश्चन को ध्यानपूर्वक पढ़ने की जरूरत होती है। एग्जाम में मैं आपको बता देता हूँ कि किसी प्रकार का कोई भी क्वेश्चन हो, ठीक है, आप क्वेश्चन को एटलीस्ट दो बार जरूर पढ़ेंगे, भले ही आपको क्वेश्चन आ रहा हो या नहीं आ रहा हो, ठीक है। क्वेश्चन आ रहा है तो अच्छी बात है, ठीक है। और कभी कभी क्या होता है कि क्वेश्चन नहीं आता है एक बार पढ़ने पढ़ने से समझ में, तो हम दूसरा बार दूसरी बार जब पढ़ते हैं तो क्वेश्चन हमको समझ में आ जाता है।
तो तब उस उस प्रकार से आपको जो है क्वेश्चन अच्छे से अधिक से अधिक क्वेश्चन अटेम्प्ट कर पाएंगे, ठीक है। और ज़्यादा बर्डन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, ज़्यादा कुछ सोचने की ज़रूरत नहीं है। जो भी क्वेश्चन आ रहे हैं उसको आप आंसर करिएगा। बाकी जो कुछ एक दो बातें हैं मैं आपको वीडियो क्लास में बताने वाला हूँ। चलिए अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका ट्वेंटी नंबर हम डिस्कस कर रहे थे। फोर्जिंग शॉप में जब की माप लेने के लिए किसका प्रयोग करते हैं, तो याद रखिएगा फोर्जिंग शॉप में हम ब्रास के रूल का प्रयोग करते हैं। ब्रास रूल इसमें राइट आंसर है। इसके साथ ही अगर क्वेश्चन था ये, ये होता कि स्मिथी शॉप में किस रूल का प्रयोग करते हैं, तो वहाँ पे आपका जो है आपका वो हो जाता है श्रिंक रूल राइट, राइट आंसर हो जाता। लेकिन स्मिथी रूल, स्मिथी शॉप और फोर्जिंग शॉप में डिफरेंट है, इसलिए इसका आंसर भी अलग अलग है, ठीक है। फोर्जिंग शॉप की बात करें तो आपको याद रखना है कि ब्रास रूल, और स्मिथी शॉप की बात करें तो आपका श्रिंक रूल आपका राइट आंसर होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपका ट्वेंटी वन नंबर का, किसी पार्ट के साइज के लिमिट में फिनिश किया जाता है तो उसे क्या कहा जाता है। जैसे कि कोई आपको पार्ट दिया गया है बनाने के लिए, ठीक है, और उसकी एक लिमिट दी गई है किसी के अंदर आपको जॉब को बनाना है, यानी कि वो क्या है आपका वह साइज जो है एक्सेप्टेबल साइज कहलाएगा, ठीक है। तो इसमें एक्सेप्टेबल साइज आपका राइट आंसर है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपका ट्वेंटी टू नंबर का, एक टेप सेट में कितने टेप होते हैं। तो टेप की बात करें तो एक इसके द्वारा हम जो है किसी जॉब के अंदर इंटरनल थ्रेड काटने का कार्य करते हैं। और टेप जो होते हैं मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं, एक हैंड टेप और दूसरा मशीन टेप, ठीक है। और जो हैंड टेप होते हैं उसके तीन टे, तीन सेट होते हैं, टेपर टेप, इंटरमीडिएट टेप और बॉटमिंग टेप। बॉटमिंग टेप से एक क्वेश्चन आपसे पूछता है कि ब्लैंड होल की टैपिंग करने के लिए कौन से टेप का प्रयोग करते हैं। तो याद रखिएगा ब्लैंड होल की टैपिंग करने के लिए हम बॉटमिंग टेप, ठीक है, बॉटमिंग टेप का प्रयोग करते हैं। तो इस प्रकार से एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है कि ब्लाइंड होल की टैपिंग करने के लिए कौन से टेप का यूज करते हैं, तो याद रखेंगे वहाँ पे बॉटमिंग टेप आपका राइट आंसर हो जाएगा। इसके साथ ही इसके अन्य नाम भी है, जैसे बॉटमिंग टेप को हम फिनिशर टेप भी कहते हैं। तो ये भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है कि बॉटमिंग टेप का दूसरा नाम क्या है, तो इसे हम फिनिशर टेप भी कहते हैं, ठीक है। इसके साथ ही जो इंटरमीडिएट टेप है उसे हम सेकंड टेप भी कहते हैं। तो इस प्रकार से क्वेश्चन आपसे एग्जाम पूछता है। बॉटमिंग टेप से संबंधित एक भी और एक और क्वेश्चन पूछता है आपसे एग्जाम में कि किस टेप की कोई भी चूड़ियाँ एक जो है चेम्फर नहीं रहती है। तो याद रखिएगा बॉटमिंग जो टेप होता है इसकी कोई भी चूड़ी कोई भी थ्रेड चेम्फर नहीं की जाती है। तो इस प्रकार से क्वेश्चन आपको याद रखना है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है ट्वेंटी थ्री नंबर का। ट्वेंटी थ्री नंबर क्वेश्चन है, बियरिंग की स्क्रैपिंग के लिए किस स्क्रैपर का प्रयोग करते हैं। तो याद रखिएगा बियरिंग की स्क्रैपिंग करने के लिए हम हाफ राउंड स्क्रैपर का प्रयोग करते हैं, इसे हम बियरिंग स्क्रैपर भी कहते हैं, ठीक है। और स्क्रैपर की बात करें तो यह प्रकार का सिंगल पॉइंट कटिंग टूल होता है और ये आपके जो है जो आपकी जो टूल स्टील से बनाया जाता है ऐसे आप तो नॉर्मली, लेकिन आप जो आपकी जो फाइल होती हैं, जो पुरानी फाइलें होती हैं उनसे भी आपके स्क्रैपर बनाए जाते हैं। तो ये भी आपको याद रखना है। नॉर्मली अगर आपसे एग्जाम में पूछता है कि स्क्रैपर किस धातु के बनाए जाते हैं तो याद रखिएगा ये आपके टूल स्टील से बनाए जाते हैं, ठीक है। और अलग अलग प्रकार के स्क्रैपर भी होते हैं, तो याद रखना है आपको। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ट्वेंटी फोर नंबर क्वेश्चन आपका, ग्राइंडिंग व्हील के कितने ग्रेड पाए जाते हैं। तो याद रखिएगा इसके तीन होते हैं ग्रेड, सॉफ्ट, हार्ड, मीडियम और हार्ड, ठीक है।
तो इनको जो है ग्राइंडिंग का जो ग्रेड होता है वो अक्षरों के द्वारा दर्शाया जाता है, जैसे कि ए से लेके जेड तक, ठीक है। ये भी क्वेश्चन आपसे एग्जाम पूछ सकता है कि ग्राइंडिंग व्हील को किस प्रकार से जो है दर्शाया जाता है। तो ग्राइंडिंग का जो ग्रेड होता है वह अक्षरों के अल्फा इंग्लिश के अल्फ़ाबेट के द्वारा दर्शाया जाता है, जो कि ए से जेड तक काउंट किए जाते हैं, ठीक है। एक क्वेश्चन आपसे एग्जाम में अक्सर पूछता है कि एम जो अक्षर है इसमें अल्फ़ाबेट किस ग्रेड को, ग्राइंडिंग के किस ग्रेड को दर्शाता है, तो यह जो है आपका मीडियम ग्रेड को दर्शाता है, ठीक है। ये भी आपको याद रखना है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, लिंक बेल्ट किस पुली पर प्रयोग की जाती है? तो याद रखिएगा जो लिंक बेल्ट होती है वो आपके भी पुली पर प्रयोग की जाती है, भी ग्रुप पुली पर। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा भी ग्रुप पुली। अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपका ट्वेंटी सिक्स नंबर का, ट्वेंटी सिक्स नंबर क्वेश्चन है, लूज पुली वह पुली होती है जो, तो यानी कि लूज पुली किस किसको कहते हैं? तो जो स्वतंत्र पूर्वक चल सकते हैं उसी को हम क्या कहते हैं, लूज पुली कहते हैं। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपका ट्वेंटी सेवन नंबर का, लुब्रिकेंट के किस गुण किस गुण में लुब्रिकेंट के भार की तुलना पानी के भार से की जाती है? तो याद रखिएगा मैं आपको लुब्रिकेंट के बारे में पहले बता चुका हूँ कि लुब्रिकेंट एक प्रकार का पदार्थ होता है जो दो मैचिंग पार्ट्स के बीच में टेम्परेचर और फ्रिक्शन को कंट्रोल करता है, ठीक है। और लुब्रिकेंट मुख्यतः तीन प्रकार के होते हैं, सॉलिड, सेमी सॉलिड और लिक्विड, ठीक है। यहाँ पे लुब्रिकेंट की प्रॉपर्टीज़ के बारे में बात की गई है, तो मैं लुब्रिकेंट की कुछ प्रॉपर्टीज से संबंधित भी एग्जाम से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि इसमें पूछा गया है कि लुब्रिकेंट के किस गुण में लुब्रिकेंट के भार की तुलना पानी के भार से की जाती है। तो याद रखिएगा जो लुब्रिकेंट का जो ग्रेविटी होता है, स्पेसिफिक ग्रेविटी यानी कि विशिष्ट गुरुत्व होता है, उसमें लुब्रिकेंट के भार की तुलना उसके पानी के भार से की जाती है, ठीक है। इसके साथ ही लुब्रिकेंट के कुछ और भी प्रॉपर्टी है जिसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है, जैसे कि लुब्रिकेंट का flash point, fire point, pour point, इससे संबंधित भी एग्जाम से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो याद रखिएगा लुब्रिकेंट का जो बहने का गुण होता है वह उसका पोर पॉइंट कहलाता है, ठीक है। और लुब्रिकेंट का जो फ्लैश पॉइंट होता है, तो लुब्रिकेंट के जिस तापमान पे उसमें से भाप निकलना शुरू कर दे वो उसका फ्लैश पॉइंट कहलाता है, और लुब्रिकेंट के जिस तापमान पर उसमें आग पकड़ ले वो उसका फायर पॉइंट कहलाता है। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और एक क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट जो है लुब्रिकेंट से संबंधित, जो कि एग्जाम में अक्सर पूछा जाता है, वो है कि लुब्रिकेंट का सबसे जो विशिष्ट गुण है वो क्या है। तो याद रखिएगा जो लुब्रिकेंट का जो सबसे विशिष्ट गुण है वो है उसकी विस्कोसिटी, ठीक है, जो कि लुब्रिकेंट के बहाव से संबंधित है, लुब्रिकेंट के गढ़ापन या पतलापन से संबंधित है, ठीक है। जिस लुब्रिकेंट की विस्कोसिटी हाई होगी वो उतना अधिक मोटा होगा, ठीक है। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपका ट्वेंटी एट नंबर का, ट्वेंटी एट नंबर क्वेश्चन आपका, दो इंटरसेक्टिंग शाफ्ट को जोड़ने के लिए किस गियर का प्रयोग करते हैं? तो याद रखिएगा दो इंटरसेक्टिंग शाफ्ट को जोड़ने के लिए हम बेवल गियर का प्रयोग करते हैं। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। और बेवल गियर की बात करें तो ये आपके हैंड व्हील जो होती हैं वहाँ पे भी आपका बेवल गियर जो है, आपका हैंड ड्रिल मशीन जो होती है वहाँ पे भी आपका बेवल गियर प्रयोग किया जाता है। तो ये भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछ सकता है कि हैंड ड्रिलिंग मशीन में किस गियर का प्रयोग करते हैं, तो बेवल गियर आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपका ट्वेंटी नाइन नंबर का, मार्किंग मीडिया कितने प्रकार के होते हैं? तो याद रखिएगा मार्किंग मीडिया आपके चार प्रकार के होते हैं। थोड़ा सा मार्किंग मीडिया के बारे में बात कर लेते हैं। तो याद रखिएगा मार्किंग मीडिया एक प्रकार का पदार्थ है जो जाब की सतह पर मार्किंग से पहले लगाया जाता है ताकि मार्किंग की रेखाएं स्पष्ट रूप से दिखाई दे सकें। और ये आपके चार प्रकार के होते हैं, जैसे कि वाइट वाश, ठीक है, वाइट वाश, ठीक है, सॉरी प्लीज़, वाइट वाश, ठीक है, प्रशियन ब्लू, इसके साथ ही कॉपर सल्फेट, इसके साथ ही और होता है एक सेलुलोज लेकर। तो ये आपके चार प्रकार के मार्किंग मीडिया होता है। वाइट वाश की बात करें तो ये फोर्जिंग की गई सतहों पे या जो रफ सतह होती है, ढलाई की सतह होती है, वहाँ पे हम वाइट वाश का प्रयोग करते हैं। प्रशियन ब्लू की बात करें तो यह जो फिनिशिंग की गई सतह होती है वहाँ पे प्रयोग किया जाता है, लेकिन इसका एक डिसएडवांटेज है कि सूखने में अधिक समय लेता है। इसके साथ ही आ, क्या कहते हैं, प्रशियन ब्लू ये है आपका। और कॉपर सल्फेट की बात करें तो ये जहरीला होता है, इसलिए इसको यूज़ करते समय हमें सावधानी बरतनी चाहिए, ठीक है। और सेलुलोज लेकर जो है यह जो है अलग अलग रंगों में उपलब्ध होता है। और इसकी बात करें इसका बेनिफिट जो है ये जल्दी से सूख जाता है। तो ये मार्किंग मीडिया से संबंधित जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है हमने आपके साथ डिस्कस किए हैं। उम्मीद है अगर आज के बाद से मार्किंग मीडिया से संबंधित कोई भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है तो आप उसका राइट आंसर कर पाएंगे। अब चलिए अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है और आई थिंक आज की इस वीडियो का अंतिम क्वेश्चन है यह थर्टीन नंबर का, बेयरिंग के अंदर शाफ्ट का जो भाग स्थिर रहता है उसे क्या कहते हैं? तो याद रख, याद रखिएगा बेयरिंग के अंदर शाफ्ट का जो भाग स्थिर रहता है उसे हम जर्नल कहते हैं, ठीक है। तो ये जो थर्टी इंपॉर्टेंट थे आज की इस हमने वीडियो में कवर किए हैं। ये एक रिवीजन क्लास थी, इस वजह से मैंने किसी भी क्वेश्चन का ज़्यादा डिटेल नहीं किया, फिर भी जो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है मैंने उसके जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है उस पॉइंट को आपको बता दिया है। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी और वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और चलिए मैं कुछ आपको बातें बता देता हूँ जो कि आपको एग्जाम से पहले ध्यान में रखनी है। जैसे कि एग्जाम जाने एग्जाम में जाने से पहले आपको जो है अपना माइंड कंसंट्रेट करके रखना है, किसी प्रकार की ज़्यादा बातें नहीं सोचनी है, ठीक है। अपने आप के ऊपर विश्वास रखना है कि हाँ हमने जितने भी क्वेश्चन अभी तक पढ़े हैं मैं उसका एटलीस्ट सही सही आंसर करके आऊँगा एग्जाम में, ठीक है। इसके साथ ही आपको ये ध्यान रखना है कि जो भी एग्जाम के इंस्ट्रक्शन है उसको पूरा फॉलो करना है, ठीक है। जो क्वेश्चन आपको आ रहे हैं उसको एक बार में नहीं बल्कि दो बार क्वेश्चन को केयरफुली पढ़ना है, उसके बाद क्वेश्चन का आंसर देना है, ठीक है। दो बार क्वेश्चन के पढ़ने के बाद अगर फिर भी आप आंसर नहीं कर पा रहे हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव हो जाना है, ठीक है। एक ही एक ही प्रकार एक ही क्वेश्चन के ऊपर ज़्यादा टाइम आपको वेस्ट करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि कभी कभी होता ही है कि आप एक ही क्वेश्चन को सॉल्व करने में पूरा अपना आप सोचते हैं कि अरे यार मैंने तो इस क्वेश्चन को पढ़ा है क्यों नहीं आ रहा है, ठीक है।
तो आप जिद पकड़ लेते हैं और उसी क्वेश्चन को करते करते आपका टाइम धीरे धीरे क्या होता है, ऐसे दो चार पाँच क्वेश्चन मिल जाते हैं तो आपका पूरा टाइम खत्म हो जाता है। इस वजह से आपको इस प्रकार की गलती नहीं करनी है और जो क्वेश्चन नहीं आ रहा है एक बार से दो बार अटैम्प्ट करने पे उसको छोड़ देना है, बाकी नेक्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व करना है, ठीक है। और इस प्रकार से अगर आप स्ट्रेटजी, इस प्रकार की स्ट्रेटजी अगर आप फॉलो करते हैं तो डेफिनेटली आप एग्जाम में एटलीस्ट जितने आपने अभी तक पढ़ाई की है उसका जो है सही सही आंसर कर पाएंगे, ठीक है। और बाकी आप लोगों के लिए हमारी तरफ से बेस्ट विशेष है, आप एग्जाम में अच्छा करें, आप अपनी सफलताओं को प्राप्त करें। तो बाकी बाद में बातें करेंगे एग्ज़ाम होने के बाद आपका किस प्रकार आप लोग का एग्ज़ाम गया है। और आपसे रिक्वेस्ट है कि आज की इस वीडियो में मैं अपना एक व्हाट्सअप का जो है नंबर पिन कर दूंगा, जिसमें जिस जो भी आपके एग्ज़ाम दे करके हैं, चाहे आप किसी भी ट्रेड से हो, एटलीस्ट आपका जो मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन है उस नंबर पे हमें भेजने की कोशिश करिएगा, इसमें आपकी बड़ी जो है कृपा होगी। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद और जय हिंद।